हरियाणा की नूंह जेल में बंद कैदियों के साथ बेरहमी से पिटाई की गई है। चलने फिरने में भी नहीं है सक्षम। डालसा में परिजनों ने शिकायत दी है। बता दें कि जिला कारागार नूंह में न्यायिक अभिरक्षा में बंद कैदियों के साथ जेल सुरक्षा में लगे कर्मचारी व अधिकारियों पर जानवरों की तरह बेरहमी से मारपीट करने के आरोप लग रहे हैं। नूंह हिंसा में नामजद आरोपी जेल सुरक्षा कर्मियों की पिटाई की वजह से चलने फिरने तक की सूरत में नहीं बताए जा रहे हैं। कई कैदियों को फ्रैक्चर आने तक की खबर मिल रही है। पीड़ित पक्ष के वकील ताहिर हुसैन रूपड़िया के साथ साथ पीड़ित परिजनों ने जिला विधिक सेवा प्राधिकरण नूंह में अब जिला कारागार नूंह में बंद कैदियों के साथ बर्बरता करने वाले सुरक्षा कर्मियों की शिकायत कर दी गई है। अब देखना यह है कि डालसा इस मामले में क्या कानूनी कार्रवाई के आदेश जारी करता है, लेकिन इस घटना की चर्चा जिले में वकीलों से लेकर आम जन में है। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण नूंह में दी गई शिकायत में शमशेर पुत्र मोहम्मद दीन निवासी निजामपुर ने कहा है कि नूंह हिंसा में मुकदमा नंबर 401 2023 में उसका भाई राहुल पुत्र मोहम्मद दीन निवासी निजामपुर बंद है, जिसके मुताबिक 11 दिसंबर की रात को उसके भाई को नूंह हिंसा के मामले में जेल में बंद शौकीन, इमरान, ओसामा, सोहेल इत्यादि कैदियों के साथ बंद करके आटा चक्की में दर्जन भर से अधिक कर्मचारी व अधिकारियों ने जानवरों की तरह पीटा। आटा चक्की में बंद कर इन कैदियों को अधमरा कर दिया। इस बात की पोल उस समय खुली जब शिकायतकर्ता शमशेर अपने भाई से मुलाकात करने के लिए जेल गया था। डालसा में शिकायत दी गई है। उन्होंने कहा है कि उसका भाई राहुल चलने फिरने की स्थिति में नहीं है। उसे दो लोगों के सहारे से मिलवाने के लिए लाया गया था। उसके शरीर पर चोट के निशान दिख रहे थे और साथ ही फ्रैक्चर भी बताया जा रहा है। ताज्जुब इस बात की है कि इतनी बड़ी हैवानियत करने के बाद भी जेल प्रशासन ने ऐसे कतई भी गंभीरता से नहीं लिया। जेल में बंद कैदी अपने शरीर पर लगे जख्मों की वजह से चीख पुकार रहे थे, लेकिन उनकी सुनने वाला वहां कोई नहीं था। जब इस बात की शमशेर सिंह को पता लगी तो उन्होंने इस मामले की शिकायत की है। अब देखना यह होगा कि इस मामले में, इतने गंभीर मामले में न्यायपालिका का क्या आदेश आता है, ताकि फिर जिला कारागार नूंह में इस तरह की कैदियों के साथ कोई अमानवीय हरकत देखने व सुनने को ना मिले। ताहिर हुसैन रूपड़ी रूपड़िया ने कहा है कि डालसा सचिव सीजीएम अनिता यादव के अलावा डालसा चेयरमैन सेशन जज माननीय सुनील कुमार को शिकायत दी गई है। आप देख रहे हैं नूंह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट।
अभी रिसेंटली दो दिन पहले हमें पता लगा कि कुछ मुलजिम हैं जो अंडर ट्रायल है इन नूह वायलेंस के केसेस में है। एक एफआईआर नंबर 401 है, एक एफआईआर नंबर 399 है सिटी नूह की। उसमें राहुल वगैरह कुछ मुलजिम हैं जो मेरे क्लाइंट हैं, उनके साथ उनके पेरेंट्स मिलने गए जेल में, जो डिस्ट्रिक्ट जेल नूह में बंद है। तो उनके साथ जेल में तैनात कुछ कर्मचारियों ने जानबूझकर बिला वजह नाजायज़ तौर पर मारपीट की उनके साथ। और इवन कुछ का कहना यह है कि उनके साथ इतनी बुरी तरह मारपीट की कि कई लोगों को काफ़ी फ्रैक्चर आ गए, कि हाथ में फ्रैक्चर आए, कि पैर में फ्रैक्चर आए। और इसके रिगार्डिंग जब आज हमें बताया उनके पेरेंट्स ने, उनके परिवार वालों ने, तो हमने चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट डालसा को, डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ को एप्लीकेशन दी, चेयरमैन साहब को भी एप्लीकेशन दी जो हमारे सेशन जज चेयरमैन होते हैं डालसा को, और उनके रिगार्डिंग जेल, डीजीपी जेल को भी मेल की गई है। Honourable chief justice Punjab and Haryana को एप्लीकेशन दी है। कल हम उनकी मेडिकल के लिए एप्लीकेशन लगाएंगे, क्योंकि उनके पेरेंट्स ने आके एफिडेविट दिया है बाकायदा कि उनके साथ इस तरह मारपीट की है, जबकि वो किसी मुकदमे में वांटेड नहीं है, सिर्फ जिन मुकदमों में उनका ट्रायल चल रहा है, इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो गई है, आ, उनकी बेल मैटर्स पेंडिंग है, उनके साथ ये मारपीट की है। करीबन ये पाँच छः लोग हैं जिनके साथ बुरी तरह मारपीट की है और ये बाकायदा उन लोगों ने पर्टिकुलर जेल में जो तैनात कर्मचारी हैं उनके पर्टिकुलर नाम बताए हैं। पाँच छः और दूसरे लोग हैं जिनके नाम नहीं मालूम है, उनके नाम भी जल्द ही डिस्क्लोज हो जाएंगे। और इस तरह की ज़्यादती जुल्म जो है ना, गैर कानूनी तरीके से गलत, मैं कहूँगा कि ये जेल अथॉरिटीज़ की का, क्योंकि सारा का सारा जेल जो कैंपस है वो सीसीटीवी फुटेज है, वहाँ कैमरे हैं, वहाँ भी देखे जा सकते हैं। इस तरह नहीं कि वो, मैंने बार बार उनसे ये कह के उनके पेरेंट्स से कहा है कि इस चीज़ को कंफर्म कीजिए आप, तो वो जब मिलने गए तो उनको वो लोग सामने से बल्कि दूसरे लोग उठा के लेके आए, वो इस तरह की पोजीशन है कई लोगों की, तो वो चलने के मोमेंट, चलने की पोजीशन में भी नहीं है। तो इसके लिए बाकायदा एक इन्वेस्टिगेशन हो, हम कंप्लेंट फाइल करेंगे, जेल अथॉरिटीज़ के खिलाफ करेंगे, डीजीपी जेल को हमने लिखा है और इसमें हम कंप्लेंट भी फाइल करेंगे अलग से कि इस तरह का जो है ना इलीगल है, कॉन्स्टिट्यूशनल भी इलीगल है, उनके जो अधिकार है, राइट्स हैं जेल में रहते हुए भी, उन सब का यह हनन हुआ है।